मैं महान भारत की उत्क्रिष्ट बर्टालियन इंजिनेर रेजिमेंड का एक सिपाही आज आप लोगों को इस कवीता के माध्यम से बताना चाहता हूं कि इंडियन आर्मी में एक फौजी जवान की जिन्दगी कैसी होती है किर्पिया इस कवीता को सुनिये और सेर जरूर कीज उसके बाद ब्रेक फास्ट होगा खतम करना फास्ट होगा आखिर में जो आएगा भुखा ही रजाएगा फिर दिन का वर्क बाटा जाएगा मेन सीपाईयों का चाता जाएगा वैसे तो काम कोई नहीं है लेकिन फिर भी आराम नहीं है बीना मतलब की सिरदर्दी है पहने के लिए मैस है टाइम टू टाइम रिफिस्मेंट है गलती करो तो परिस्मेंट है एक बड़ी सी बैरक है बीज उसमें खाट होगी सब पर एक रजाई होगी मचरदानी लगाने में भलाई होगी M.T. वाले तो मौच है, बस गारी चलानी रोज है, हफते में तिन बार मीट है, खाने के लिए ना कोई सीट है, कभी करी बना खाना भी होगा, उसमें जब सब जवानों को आना होगा, नई डेस पहननी होगी, उसमें प्रेस करनी होगी, CEO साहब भी आएंगे, मैडम को साथ मिलाएंगे, वो तो हलका बोजन खाएंगे, बाकी बचा हमारे जवान निप्टाएंगे, जिसीन SM साहब टेंसन में आएंगे, सभी JCO के कान खरी हो जाएंगे, काम की रिपोर्ट बतानी होगी, वरना गालिया खानी होगी, यूनिट को सब एकसरसाइज में जाना होगा, उस समयना कोई बहाना होगा, जवानों की लगी ड्यूटी होगी, कैंसल सारी छुटी होगी, आरपी वाले को ड्यूटी मेरिक्स है, दस गंटे करना फिक्स है, एमपी वाले बदे बदमास है, ब्रीगेडियर सहाब के बहुत खास है, में एक केंटीन है, उसमें कलर्क तिन है, समान भी धोड़ा कम है, महीने में छे बोटल रम है, चलो इसी से काम बन जाएगा, अगले महीने फिर कोटा मिल जाएगा, मैडम भी हमारी आनी चाहती है, साथ फोन पर रोज करती है, ये बात रूम यहां मिलना नहीं है, इसका आई है, मेरी मा भी थोड़ी गब आई है, यहां आतेंक्टियों की है गोली, जिसका जिले का नाम सोपिया है, खाने में ड्राइफूट है, सर्दी में अटूट है, नौक्रे भी करेंगे, मौसम से न डरेंगे, पान साल में प्रोमोशन है, फिर जिन्दगी रोसन है, बस 15 स सल के टेंशन है, उसके बाद पेंशन है, जैसियों अगर बन जाओगे, बीच में ही फस जाओगे, ना ड्यूटी मिलेगी, ना छुटी मिलेगी, ना कोई काम होगा, ना कोई आराम होगा, लेकिन फिर भी मौज, फॉज में मौज है, हजार रुपे रोज है, सैलरी बढ़न चकना चूर है, दुसमन आगे खड़े हुए है, सीमा पर हम अरे हुए है, आंदी नहीं, तुपान नहीं, हम फॉजी देश की सान है, हम देश की फॉजे है, फॉजी है, अपने मन के मौजी है, जिंदगी थोड़ी रिस्की है, इसलिए विस्की है, दुसमन अगर जादा है तो हम भी उनके दादा है, चीर फ्यार देंगे, जर से उखार देंगे, या तिरंगा फार आएंगे, नहीं तो लिपट आएंगे, दुस्मनों के लिए तलवार है, दोस्तों के लिए दिल्दार है, पैसे नहीं है देश से हमको प्यार, हम फोजी यारों के यार, और आखडी म मैं एक बात कहना चाहता हूँ, आजादी की कभी साम न होने देंगे, सहीदों की कुर्बानी कभी विकार न होने देंगे, वची हुई, जो एक बुन भी लहू की, तो भारत मा का आचल कभी निलाम नहीं होने देंगे, जै हिंग, जै भारत, जै बंदे मात्रम, अगर आप एक फोजी है या आपके परगार में कोई फोजी है या फोजी की तयारी कर रहे हैं या आप NCC कैडइट्स है या आप फोज को प्यार करते हैं आपके दिल में Indian Army के लिए प्यार है तो कम से कम इस कभिता को 10 से 12 लोगों को जो मैंने बताया 15 अगस्त के और कम से कम ज तो आज यह सोचंत्रता दिवस के आउसर पे इसे आप जरूर सेर कीजिए, यह एक कभीता है, जो की एक इनफेंट्री मैंद के द्वारा लिखी गई है, इंजीनियर के द्वारा, इंजीनियर रेजिमेट के वीर भोग वसुन्धरा, एक भार्थे सिपाई है, उनके द्वारा लिखी गई है, बस मैं इसकभीता को वेक्त किया हूँ, जय हिन, जय भारत, जय वंदे, मात्रम